Hello friends, welcome to Ssc coaching center. दोस्तों, आज के वीडियो में number analogy के क्वेश्चन रहेंगे। एक बार आपने ये वीडियो पूरा देख लिया तो आपको मालूम हो जाएगा किस तरीके का लेवल एग्जाम में पूछा जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल है आठ तेईस अड़तालीस क्वेश्चन मार्क। जनरली बच्चे क्या करते हैं कि आठ का रिलेशन तेईस से ही बनाएंगे। आठ का रिलेशन क्या करेंगे आप, तेईस से बनाओगे, लेकिन इसको आप बना करके जब देखोगे तो रिलेशन नहीं बनेगा और एग्जाम में फिर आपका हो जाएगा टाइम बहुत ज्यादा खर्च। जो समय हमारे पास एक मिनट से भी कम का होता है एक सवाल को करने में, वहां पर यहां पर यह सवाल आपको बहुत ज्यादा समय खर्च कर देगा, क्योंकि आप डायरेक्टली क्या करोगे, आठ से तेईस बना करके देखोगे। अगर आप आठ से तेईस कैसे बनाएंगे, आठ का मल्टीप्लाई तीन से करेंगे चौबीस हो जाएगा और माइनस वन कर देंगे तो आपको तेईस मिल जाएगा। अगर सेम लॉजिक आप यहां पे लगाएं, अड़तालीस का मल्टीप्लाई तीन से करें और जो आंसर आएगा उसमें माइनस एक कर देंगे, तीन अट्ठे चौबीस का चार, कैरी का दो, तीन चौके बारह और दो चौदह, माइनस वन करो, एक सौ तैंतालीस मिलेगा, जो कि हमारे ऑप्शन में है ही नहीं, नहीं है। तो यहां पर पहले तो एक सवाल का टाइम तो ये खा गया, फिर एक सवाल का टाइम आपका सोचने में चला जाएगा, पता नहीं क्या हो रहा है इस क्वेश्चन में। इसीलिए आप डायरेक्टली कैसे सोचेंगे कि इसका आंसर क्या हो सकता है, डायरेक्टली आपने एक बार लॉजिक लगाया, इसका तेईस से आपकी समझ में आया नहीं बना, तो याद रखना कि जब पहली संख्या का रिलेशन दूसरी से नहीं बनता तो फिर पहली का रिलेशन आप तीसरी से बना करके देखोगे। अगर पहली का तीसरी से बन गया तो फिर दूसरी संख्या का रिलेशन चौथी से बनेगा। क्लियर कर लेना इस बात को। अब आठ से अड़तालीस बन जाएगा। अगर आपका आठ का मल्टीप्लाई छह से करो तो आठ छिंग अड़तालीस होता है। क्लियर है। ऐसे ही तेईस का मल्टीप्लाई आप छह से करो, कितना हो जाएगा, छह त्रिक का अठारह का आठ, कैरी का वन, छह दूने का बारह और कैरी का वन तेरह, एक सौ अड़तीस हो जाएगा। आपके बी ऑप्शन में दिया गया एक सौ अड़तीस। आ गया समझ में? तो टाइम वेस्ट नहीं करना, याद रखना। चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है सात से बयालीस है तो नौ से आपका ये संख्या मिल जाएगी कि नहीं मिल जाएगी। डायरेक्टली आपके दिमाग में एक बात क्लिक हो गई है कि अगर हम सात का मल्टीप्लाई छह से करें तो बयालीस हो जाएगा, और अगर मैं यहां भी मल्टीप्लाई छह से करूंगा, ठीक है, नौ छिक्के चौवन होता है, चौवन नहीं है भाई, मैंने सात का मल्टीप्लाई छह से किया बयालीस, यहां भी मल्टीप्लाई छह से करूंगा तो नौ छिक्के चौवन होता है, चौवन ऑप्शन में नहीं है, इसका मल्टीप्लाई मुझे यहां छह से नहीं करना। इसका मतलब यह हो गया कि मुझे मल्टीप्लाई यहां छह से नहीं करना है। इतना तो क्लियर हो गया, क्योंकि अगर मैं छह से करूंगा तो आंसर नहीं मिल रहा। अब दूसरा दिमाग में तुरंत क्लिक क्या हो जाएगा कि मैंने सात का मल्टीप्लाई छह से किया है, यानी कि सात से एक कम संख्या से, तो मैं यहां पे भी क्या करूं, एक कम संख्या से मल्टीप्लाई कर दूंगा, एक कम कर दूंगा तो आठ हो जाएगा, मतलब आठ से मल्टीप्लाई कर दूंगा, नौ अट्ठे कितना होता है, बहत्तर होता है। आंसर खत्म, सी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब।
अगर यही क्लास में डिजिटल बोर्ड पे करा रहा होता तो एक से डेढ़ घंटे की क्लास हो जाती आज आपकी डिजिटल बोर्ड पे। लेकिन एक से डेढ़ घंटे से अच्छा है कि मैं सोचता हूं कि पंद्रह मिनट में ही जो क्लास एक से डेढ़ घंटे में होनी चाहिए वो पंद्रह से बीस मिनट में अगर हो जाए तो आपका भी टाइम बच जाएगा और मेरा भी बच जाएगा। क्लियर है ना? आपका टाइम बचेगा, आप उस समय को, बचे हुए समय को और कुछ सीखने में भी लगा सकते हो। आप घर पे बैठे हो, आपको सोचना है कि आज मैं दो घंटे पढ़ूंगा। आप घर पे पढ़ने बैठे कि आप दो घंटे पढ़ोगे, अगर दो घंटे एक ही चीज में निकाल दिए फिर दूसरा क्या पढ़ोगे? अगर वही दो घंटे वाली चीज आपको आधे घंटे में सीखने में मिल जाए तो बचा बाकी का डेढ़ घंटा आप कोई दूसरे काम में लगा सकते हो, दूसरी चीज सीखने में, चाहे वो रीजनिंग हो, जीके हो, कुछ भी हो। समझ रहे हो ना मेरी बात को? चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है बयासी छह छिहत्तर क्वेश्चन मार्क। अच्छा सवाल रहेगा, इजी भी है, क्योंकि आपके पास ये जो आठ है इसको लिख लिया, दो है इसको लिख दिया, दोनों का अंतर कर दिया, छह मिल गया। आठ में से दो घटा देंगे छह। ऐसे ही आपके पास सात है, छह है, घटा दो, सात में से छह घटा दो तो एक मिल जाएगा। मेरा बी ऑप्शन में एक दिया गया है, सही आंसर हो गया। पांच सेकंड, अगर आपकी प्रैक्टिस इस सवाल पर है तभी तो पांच सेकंड का सवाल है। अगर इस सवाल पे भी आपकी प्रैक्टिस नहीं है तो आपको भी बहुत समय लग जाएगा ये सोचने में कि पता नहीं इसका आंसर क्या होगा। प्रैक्टिस पे आधारित होते हैं सवाल, प्रैक्टिस आपने कितनी की है। चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है अठारह पांच बारह क्वेश्चन मार्क। बहुत अच्छा सवाल है दोस्तों, बहुत बढ़िया जिसको कहते हैं। देखिए यहां पे सवाल बढ़िया क्यों है मैं आपको बता देता हूं कि ये अठारह और पांच, आप कितना भी कोशिश करना आप अठारह से पांच बनाने में असफल रहोगे। असफल कैसे घटा सकते हो भाई? अगर मैं इसमें से घटाने पर मुझे पांच जरूर मिल जाएगा, अठारह में से बारह घटा दूंगा पांच जरूर मिल जाएगा। क्लियर है? तो मैं यहां पे भी घटाऊंगा कितना, यहां तो नहीं घटा सकता, यहां तो चलो मैंने अठारह में से कितना तेरह घटा दिया पांच मिल गया, यहां तो तेरह भी नहीं घटा सकता। क्लियर है ना? यानी कि पहली संख्या से दूसरी संख्या यहां पे नहीं बन रही है। जब पहले से दूसरी नहीं बन पा रही तो भाई दूसरी से पहली बना लो। क्लियर है ना? जब पहली से दूसरी नहीं बनी तो दूसरी से पहली बना लो, दूसरी से पहली बना लेंगे तो फिर चौथी से ये तीसरी भी बना लोगे आप। ये क्वालिटी भी आपके अंदर होनी चाहिए कि जब पहली से दूसरी नहीं बना पा रहे हो तो दूसरी से पहली बनाने वाली क्वालिटी, तभी तो आप एग्जाम की भीड़ में सबसे अलग होगे, तभी तो आप एग्जाम की भीड़ में सबसे अलग होगे। आप वो रहोगे जो क्वेश्चन बच्चे छोड़े आते हैं आप उनको करके आओगे, वो पहचान बनाओ अपनी। चलिए पांच से अठारह में कैसे बनाऊं? पांच है मेरे पास, अगर मैं पांच का मल्टीप्लाई तीन से कर दूंगा पंद्रह, और पंद्रह में तीन जोड़ दूंगा अठारह, पांच मल्टीप्लाई तीन पंद्रह, पंद्रह में तीन जोड़ दिया बन गया अठारह। क्लियर है? अब देखो मुझे बारह बनाना है, अगर मैं क्वेश्चन मार्क की जगह चार रखूं तो चार मल्टीप्लाई तीन बारह प्लस तीन करूंगा पंद्रह, लेकिन मुझे तो बारह चाहिए, पहला ऑप्शन नहीं हो सकता, ये दस भी नहीं हो सकता।
तीन रखूंगा। अगर मैं क्वेश्चन मार्क की जगह क्या रखता हूं, तीन, तीन रख लिया, मल्टीप्लाई कितने से करूंगा, तीन से करूंगा, प्लस उसमें तीन को ही जोड़ूंगा, तीन त्रिक का नौ हो जाएगा, प्लस तीन कर दूंगा तो बारह हो जाएगा, बारह मेरा दिया गया है, बिल्कुल सही, क्वेश्चन मार्क की जगह भाई तीन ही आएगा। सी ऑप्शन हो गया सवाल का सही आंसर। चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला प्रश्न है छह दस नौ क्वेश्चन मार्क। डायरेक्टली आपका दिमाग यही काम करेगा कि मैं छह से दस बनाऊं, छह में चार जोड़ दूंगा दस और नौ में चार जोड़ूंगा तेरह, तेरह ऑप्शन में नहीं है। कभी कभी आपका दिमाग इस तरीके से भी चलना चाहिए कि मेरे पास जो छह है वो दो मल्टीप्लाई तीन है, ये मेरे पास दो मल्टीप्लाई पांच है, ये मेरे पास तीन मल्टीप्लाई तीन है, तो ये मेरे पास क्या होगा, देखो पहले वाली संख्या सेम है, यहां भी दो यहां भी दो, तो यहां तीन पहले वाली तो भाई यहां भी तीन होगी, इतना क्लियर करो पहले, बाद में तीन फिर पांच, तीन फिर पांच हो जाएगा। क्लियर, तीन पच्चीस पंद्रह आ जाएगा भाई आपके सवाल का सही जवाब, जो कि सी ऑप्शन में। Practice, practice makes a man perfect, आपने सुना होगा, ठीक है, प्रैक्टिस कर लो बहुत सारे इन प्रश्नों की। चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है छह अठारह चार क्वेश्चन मार्क। अगर आप छह से अठारह बनाओगे आसान है, क्यों आसान है भाई, देखिए आपके पास अठारह है, आप अठारह कैसे बना लोगे, छह से। अगर आप इस छह का मल्टीप्लाई देखो अठारह बन जाएगा, अगर आप छह मल्टीप्लाई तीन करते हैं तो आपको अठारह मिल जाएगा, छह त्रिक का अठारह। ऐसे आपके पास चार है, चार का मल्टीप्लाई भी तीन करोगे क्या आप, चार त्रिक का बारह, बारह मेरा ऑप्शन में नहीं। एक बात हो सकती है, एक एक बात हो सकती है, यहां चार छह का मल्टीप्लाई तीन से किया ना आपने, छह के आधे से, तो चार का मल्टीप्लाई मैं दो से करूंगा आधे से, चार दूने का आठ, आठ मेरा ऑप्शन में भी है, ये बिल्कुल सही जवाब हो गया। अब इसको दो तरीके से करके बताऊंगा मैं। एक तरीका तो ये हो गया कौन सा, कि मैंने छह का मल्टीप्लाई तीन से किया इसके आधे से, तो यहां भी दो का मल्टीप्लाई दो, चार का मल्टीप्लाई दो से करूंगा आधे से, छह का आधा तीन, चार का आधा दो, आठ आंसर हो गया मेरा। अब दूसरा तरीका वो देख लीजिए, छह से मुझे अठारह बनाना है, मैं क्या करूंगा, ये छह है ना, छह का स्क्वायर कर दूं, छह का स्क्वायर छत्तीस, दो से डिवाइड कर दूं स्क्वायर में अठारह बन जाएगा मेरा। ऐसे चार का स्क्वायर कर दूं, चार का स्क्वायर मेरा सोलह, इसमें भी दो से डिवाइड कर दूं तो आठ बन जाएगा मेरा। दो तरीके से करके बता रहा हूं, ये तरीका एक है और एक तरीका ये, जो आपको बेस्ट लगे उससे कर देना। चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला प्रश्न है पिचहत्तर तिरानवे चौरासी क्वेश्चन मार्क। बड़ी बड़ी संख्या है, कोई बात नहीं, बड़ी बड़ी संख्याओं का क्वेश्चन जो होता है वो बहुत आसान होता है। अब पिचहत्तर है ना, आप पिचहत्तर को क्या करो, आपस में जोड़ दो, सात पांच आपस में जोड़ दो, सात पांच होता है बारह, तिरानवे है इसको भी आपस में जोड़ दो, नौ और तीन ये भी बारह, इसका बारह इसका बारह। अब इसको आपस में जोड़ो, नौ और चार इसको जोड़ा, आठ चार ये भी बारह, तो इसका भी भाई जो भी आएगा वो बारह ही होगा, इसको जोड़ने पर भी बारह मिलेगा। चलो पांच सात जोड़ेगा तो बारह, पहला ऑप्शन सही जवाब। चार तीन होगा सात, ये गलत हो गया।
नौ दो ये ग्यारह होगा, ये भी गलत। छह पांच ये भी ग्यारह होगा, ये भी गलत। हमको चाहिए बारह, पहले ऑप्शन से बारह मिल गया, ये सही जवाब हो गया। अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है दो तीन तेईस क्वेश्चन मार्क। बहुत अच्छा सवाल। अब अच्छा सवाल मैं इसलिए कहूंगा कि बहुत सारे बच्चों को इस क्वेश्चन की जानकारी अभी तक है नहीं। जिन्होंने सीख लिया है अच्छी बात है, जिन्होंने नहीं सीखा है उम्मीद करूंगा कि आज आप बहुत अच्छे से सीख जाओगे। दो तीन तेईस क्वेश्चन मार्क। अब जैसे दो के बाद तीन है, आप बोलोगे तेईस के बाद चौबीस होना चाहिए, ऑप्शन में चौबीस नहीं है। यहां पे आप ध्यान देंगे तो आपको एक बात चलेगा, पता चलेगा कि ये क्या है, प्राइम number series चल रही है। प्राइम नंबर आपको दिए गए हैं। प्राइम नंबर कौन सी संख्या होती है? अभाज्य संख्या। अभाज्य संख्या प्राइम नंबर होते हैं अभाज्य संख्या। अभाज्य संख्या वो संख्या होती है जिनमें या तो एक से डिवाइड होगा या स्वयं से डिवाइड होता, बीच में नहीं कटती किसी से। अब दो सबसे छोटी अभाज्य संख्या होती है, दो के बाद में दिया गया तीन, यानी कि दो से अगली संख्या अभाज्य। ऐसी ही तेईस है, तेईस के अगली अभाज्य संख्या जो किसी से ना कटे, या तो स्वयं से कटे या फिर एक से कटे। तेईस के बाद में होगा अभाज्य संख्या ट्वेंटी नाइन, इकतीस भी अभाज्य है लेकिन पहले तो ट्वेंटी नाइन आ रहा है ना, तो ट्वेंटी नाइन हो जाएगा सही जवाब हमारा। भाई ये अभाज्य नहीं है, ये भी अभाज्य नहीं है, ये अभाज्य है लेकिन इसके बाद में हमें तो जैसे दो के बाद में तीन मिला, तेईस के बाद में उनतीस मिलना चाहिए अभाज्य संख्या। सवाल समझ में आ गया? चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है चार छियासठ आठ क्वेश्चन मार्क। अब देखिए चार से कहां पहुंचे आप? छियासठ पर। कैसे पहुंचोगे आप? चार का क्यूब करोगे, उसमें दो जोड़ दोगे, छियासठ पे पहुंच जाओगे, क्योंकि चार का क्यूब होता है चौसठ, उसमें दो जोड़ दोगे छियासठ मिल जाएगा। सेम तरीका लगेगा यहां पे। आठ है, आठ का क्यूब कर दोगे, दो जोड़ दोगे, आठ का क्यूब होता है पांच सौ बारह, उसमें दो जोड़ दोगे, आंसर हो जाएगा पांच सौ चौदह। पहला ऑप्शन सही जवाब। स्क्वायर और क्यूब आपको बहुत अच्छे से याद होने चाहिए चाहिए। अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है चौबीस सत्ताईस question mark eighty one. Question mark इस बार पहले ही दे दिया, कोई बात नहीं। मैंने आपको सबसे पहले एक बात बताई थी कि अगर पहली संख्या का रिलेशन दूसरी से ना बने तो फिर पहली का तीसरी से बना लेना आप, बताया था कि नहीं? तो पहली का तीसरी से तो आप जब बनाओगे जब यहां संख्या हो, संख्या है ही नहीं, तो फिर आप दूसरी का चौथी से बना करके देख लो कि सत्ताईस से इक्यासी हो रहा है, सत्ताईस से इक्यासी तीन गुना होता है, सत्ताईस का तीन गुना इक्यासी होता है, तो आप चौबीस का भी क्या कर दो भैया, तीन गुना कर दो। चौबीस का तीन गुना बहत्तर होता है, इसका मतलब यहां बहत्तर आ जाएगा। सी ऑप्शन प्रश्न का सही जवाब है आपका। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है बी डी का रिलेशन छत्तीस से है तो ई एफ का रिलेशन किस संख्या से होगा?
मैं इनको क्या करूं, नंबरिंग कर लेता हूं। ए बी सी डी 26 तक होती है, जिसमें बी दूसरे नंबर पे आता है और डी चौथे नंबर पे आता है। क्लियर है? अगर मैं इनको आपस में जोड़ देता हूं तो कितना हो जाएगा, दो और चार को आपस में जोड़ा छह, छह का स्क्वायर छत्तीस हो गया, मिल गया। इसको देखो, ये पांच नंबर पे आता है और ये छह नंबर पे आता है, इनको भी आपस में जोड़ो जैसे इनको जोड़ा था। पांच और छह को आपस में जोड़ेंगे ग्यारह, जोड़ने के बाद स्क्वायर कर रहा था, यहां पे भी स्क्वायर कर दो, ग्यारह का स्क्वायर एक सौ इक्कीस। इसका मतलब पहला ऑप्शन सही जवाब। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला सवाल चार बत्तीस क्वेश्चन मार्क एक सौ अट्ठाईस, चार से बत्तीस बन जाएगा क्या? अगर आप चार का मल्टीप्लाई आठ से करते हैं तो चार अट्ठे बत्तीस होता है, ये बात कंफर्म है, बिल्कुल सही है। तो यहां पे कौन सी संख्या रही होगी जिसका मल्टीप्लाई मैं आठ से करूं, जब यहां आठ से किया तो यहां आठ से करूं एक सौ अट्ठाईस हो जाए। क्या बारह के पहाड़े में आठ से मल्टीप्लाई करने पे एक सौ अट्ठाईस आता? नहीं। चौदह के मल्टीप्लाई में आता है क्या? नहीं आता। सोलह के में आता है क्या? सोलह का मल्टीप्लाई सोलह अट्ठे, हाँ इसके में आता है भाई। सोलह के पहाड़े में आठ से मल्टीप्लाई करने पे एक सौ अट्ठाईस होता है, तो यहां पे सोलह हो जाएगा, सोलह अट्ठे एक सौ अट्ठाईस। यह प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा सोलह। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला सवाल है, तीन का रिलेशन बारह से है तो चार का रिलेशन फिर किस संख्या से होगा? अगर आप तीन का मल्टीप्लाई चार से करते हैं बारह, यहां भी चार से मल्टीप्लाई करोगे चार चौके सोलह, सोलह ऑप्शन में नहीं है, इसका मतलब चार से यहां मल्टीप्लाई नहीं करेंगे। यहां तीन की अगली संख्या से मल्टीप्लाई किया चार से, तो यहां मैं चार की अगली संख्या पांच से करूंगा, चार पंजे बीस हो जाएगा, बीस भी ऑप्शन में नहीं है। इसका मतलब ये मल्टीप्लाई वाला जो लॉजिक है वो नहीं लग पा रहा, ये गलत साबित हो रहा है। कोई दूसरा लगाओ तीन से बारह बनाने के लिए। अगर आप तीन का स्क्वायर करते हैं तो नौ होता है, उसमें तीन जोड़ देंगे तो बारह, तीन का स्क्वायर नौ, तीन जोड़ दिया तो बारह बन गया। ऐसे आपके पास चार है तो चार का स्क्वायर करो, यहां तीन जोड़ा था तो यहां भी तीन जोड़ो, चार का स्क्वायर सोलह, तीन जोड़ देंगे तो उन्नीस हो जाएगा, उन्नीस। पहला ऑप्शन सही जवाब, पहला ऑप्शन सही जवाब। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, समांतर चतुर्भुज में दो सम्मुख कोणों का अनुपात है। सम्मुख कोणों का अनुपात, समांतर चतुर्भुज, समांतर चतुर्भुज क्या होता है मैं आपको यहां पे थोड़ा सा समझाने की कोशिश करता हूं। समांतर चतुर्भुज ये होता है समांतर चतुर्भुज जिसके चारों कोणों का मान 90 डिग्री होगा। ठीक है, समांतर चतुर्भुज वो होगा जिसके चारों कोणों का मान 90 डिग्री होगा। ठीक है, उसने पूछा है सम्मुख कोणों का अनुपात। सम्मुख, सम्मुख का मतलब होगा इस कोण से इस कोण का तिरछा, ठीक है, ये वाला कोण 90 डिग्री है, ये वाला कोण 90 डिग्री है, इनका पूछा है अनुपात, जीरो से जीरो कटा, नौ एक कम नौ, नौ एक कम नौ, एक अनुपात एक हो जाएगा। सम्मुख कोणों का अनुपात एक अनुपात एक किस ऑप्शन में है? किसी भी ऑप्शन में यहां पे नहीं दिया गया। इसका मतलब यह है कि लिखने में यहां ऑप्शन लिखने में गलती हुई है। एक अनुपात एक, यानी कि यहां पे डी ऑप्शन में यह होना चाहिए था एक अनुपात एक, क्योंकि यहां भी एक अनुपात दो लिख दिया, यहां भी एक अनुपात दो लिख दिया, दोनों जगह सेम लिख दिया, गलत लिख दिया। यहां एक अनुपात दो है तो यहां पे एक अनुपात एक होगा। जो हमारे क्वेश्चन लिखते हैं मैं उनसे कोशिश करूंगा, उनसे कहूंगा भाई गलत ना लिखा करें, ठीक है। तो डी ऑप्शन प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।